दोस्तों नमस्कार। ये दोस्तों मैं पाइप जो आपको दिखा रहा हूँ, ये रस्सी से बांधते हुए, इसका कारण है, ये देखिए ज्वाइंट है। ज्वाइंट पे इस जगह पे हम welding नहीं कर सकते हैं क्योंकि दोनों जगह मीटर लगे पड़े हैं। ये देखिए इंस्ट्रूमेंट के मीटर लगे हैं, अगर हम यहाँ welding करेंगे तो मीटर हमारा डैमेज होने का चांस है। तो इसको क्या करेंगे हम, इसको देखिए एंगल लगा दिए नीचे ऊपर, और नीचे ऊपर एंगल लगा के हम इसको रस्सी से बांध लेंगे। जब रस्सी से बांध लेंगे तो ये हमारा बिल्कुल सीधा रहेगा और बाहर बोल्ट खोल के हम इसको टाँका लगा के welding करके रखेंगे तो ये हमारा बिल्कुल सीधा सीधा बैठ जाएगा। ऐसी जगह पे देखिए ये फार्मूला अपनाया जाता है, आप ध्यान से देख लो, दोनों तरफ हमारे मीटर लगे हुए हैं। जो गर्म पानी की पाइपलाइन जाती है, जहाँ भी फ्लो मीटर आपका लगे हुए हैं उस जगह पे ये देखिए welding करके हमने लगा दिया है, ये हम आपको दिखा रहे हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती है कुछ जगह पे कि हम चाहे जैसे भी करें तो वहाँ पे अगर हम करेंगे तो हमें हमारा नुकसान होगा। अगर हम यहाँ पे welding उस ज्वाइंट को लगा के, देखिए ये हमने लगा दिया है, ये आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे वाल है और इधर फ्लो मीटर है। हम जैसे भी अर्थ लेके जैसे इस पाइप को अगर टाँका लगाते तो तुरंत हमारा मीटर खराब होने का चांस था, इसलिए हमने वो जुगाड़ लगाया। नीचे बोल्ट देखिए तो फ्लेंच में दोनों तरफ बांध लिया हमने और ज्वाइंट मिलाने के बाद नीचे ऊपर एंगल रख के हमने रस्सी से बांध लिया और रस्सी से बांधने के बाद निकाल के welding करा के लगा दिया गया। बिल्कुल सीधा देखिए लग गया है। ये तरीका है। मेरा समझाने का मेन मकसद था कि अगर जिस जगह पे भी आपको फ्लो मीटर हो, कोई ऐसी जगह हो जहां पे हम welding नहीं कर सकते हैं, पाइपलाइन का ज्वाइंट अगर है, तो हमें किस तरह से किस टेक्निक से हमें उसका काम करना चाहिए। थैंक यू दोस्तों।